सो भाई लोग स्वागा था आपका एक ब्रेंड न्य वीडियो पे सो आज के इस वीडियो पर मैं बताने वाला हूं कि डूक 200 ब्याइट को कौन से राइट के बंदे परफेक्टली राइड कर सकते हैं सो भाई लोग वीडियो पे बने रहे हैं लास्ट मैं आपको एक प्लस पॉइंट बताऊंगो इस बाइक का सो भाई लोग यह मेरा भाई है और अभी इसकी हाइड मेजर करेंगे और चेक करेंगे कि यह इसबाइक को परफेक्टली राइड कर सकता है कि त न गे तो यह वाई लोग जैसंगी को भाई को ब्राइड कर सकते हैं लेकिन कुछ कैसे मेंगो भी प्रॉब्लम हो सकती है जैसे कि हाई स्पीड पे अगर ब्रेकिंग करेंगे तो वहाँ इनको प्रॉब्लम हो सकती है और जैसे डेली अगर ट्राफिक में फ़स गया तो वहाँ भी इनको प्रॉब्लम हो सकती इस बाइक को राइट करने में सो बाइ लोग потek आप सुान हिसा करते हैं और देखते हैं कि ये िस बाइक को पर्फेक्ट्ली систем कर सकते हैं कि नहीं है तो आए लोग जैसा कि आप देख सकते हैं ये पाइक हाइट है 5.8 फीट बाइक करते हैं कि यह भाइज बाइक को परफेक्ली covers कर सकते हैं लेकिन है जैसे कि आप देख सकते हैं यह फूट स्टेप पूरे रोड पर टाच हो रहे हैं इनके हाइट के बंदों को कोई प्रॉब्लम नहीं हो इस बाइक को राइड करने में इस बाइक को परफेक्टली राइड कर सकते हैं कि नहीं बाइक के भी फूट स्टेप पूरे रोड पर टाच हो रहे हैं इनको भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली इस बाइक को राइड करने में 5.7 फीट से लेके 6 फीट तक के बंदे इस बाइक को परफेक्टली राइड कर सकते हैं उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इस बाइक को राइड करने में जैसे कि मैंने आपको बोला कि इस गाड़ी में एक प्लस पॉइंट है इसका जो सस्पेंसन है वो एड़ेस्टेबल है आप इसको एड़ेस्ट कर सकते हैं जो भाइ लोग कहीं नहीं ये एक प्लस पॉइंट है स्मॉइल हैड के राइडर्स के लिए जो ये बाइक पर्चेस करना चाते हैं जो भाइ लोग एड़ेस्ट आप वीडियो सो मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीड़ेस्ट तिल देन टेक केर बाब बाई